हेलो फ्रेंड्स, Vardhan Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश JUNIOR TEACHER VACANCY 2021 से संबंधित जो हमारी साइंस की जो सीरीज चल रही है उसमें पार्ट टेन को पढ़ेंगे। ठीक है, पार्ट कौन सा है हमारा, दसवां पार्ट है। ठीक है, तो इसको आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि, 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 कि जो आपके तरंग गति और ध्वनि, दो चैप्टर हमने मैंने आपको बताए थे कि तरंग गति और ध्वनि, इन दोनों चैप्टर से मैंने कहा था कि आज की वीडियो में हम लोग क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद है आप लोग इन दोनों चैप्टर्स को पढ़ के आए होंगे। ठीक है, क्योंकि ये चैप्टर पहले बताने से यही फ़ायदा होता है कि अगर चीज़ें पहले से पता होती हैं तो आप उसको तैयार करके आएंगे, इसलिए ये चीज़ की गई थी। ठीक है, और जो तो अभी इसको डिस्कस करते हैं, इससे पहले कल जो हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे उसको मैं अभी बता दूं, जिससे आप लोग उसको तैयार करके आएँ और फिर यहाँ पर हम लोग डिस्कस कर लेंगे क्वेश्चंस को। और बाई चांस अगर किसी क्वेश्चन में आपको डाउट हो तो प्लीज़ उसको आप लोग बताइएगा। और बाई चांस देखिए, इस समय थोड़ा सा मैं बार बार नहीं कह सकता, कुछ चीज़ें चल रही हैं, प्रॉब्लम्स कुछ चल रही हैं, फिर भी मैंने स्टार्ट इसीलिए किया क्योंकि काफ़ी कम से कम बीस दिन से चीज़ें रुकी हुई थी, तो काफ़ी लोगों ने कमेंट किया था कि सर क्लासेज स्टार्ट कर दीजिए, तो मैंने इसीलिए और यहाँ पर स्टार्ट कर दी। इसीलिए मैं मैथ्स की नहीं कर रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा सिस्टम बिल्कुल सही हो जाए तब मैं स्टार्ट करूँ। ठीक है, तो यहाँ पर अगर कुछ भी कमी आपको लगे तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, उसको मैं नेक्स्ट जो वीडियो होगी उसमें मैं उसको विद प्रूफ आपको डिस्कस कर दूंगा। ठीक है, उसको मतलब क्लियर कर दूंगा कोई भी डाउट हुआ तो। ठीक है, तो हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर होगा जो आप कल पढ़ के आएंगे वो होगा उत्सर्जन तंत्र और तंत्रिका तंत्र, आपका बायो से रिलेटेड है। ठीक है, उत्सर्जन तंत्र और तंत्रिका तंत्र आप लोग नोट कर लीजिए, इन्हीं दो को आपको कल पढ़ के आना है। और आज की वीडियो में हम लोग जो पढ़ेंगे वो है हमारा तरंग गति और ध्वनि। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज की वीडियो में जो क्वेश्चन है वो किस प्रकार से रखे गए हैं। ठीक है, तो चाहे वो सरल चैप्टर हो चाहे कठिन, लेकिन मैंने यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ कि जितने भी आपके चैप्टर जो आपके सिलेबस में हैं वो सारे आपके कम से कम, वही आपको फिर से मैं बता दूँ कि एक बार आपको वन लाइनर यहाँ पे कंप्लीट करा दिए जाएंगे, फिर उसके बाद आपको एमसीक्यू भी करा दिए जाएंगे अलग बुक से। ठीक है, तीन चार बुक से मिक्स करके। ठीक है, जिससे क्या होगा कि अगर बाई चांस वन लाइनर बच गया तो फिर एमसीक्यू में वो कवर हो जाएगा, और एमसीक्यू के बाद मैं मॉडल पेपर बनाऊंगा और फिर मॉडल पेपर के बाद आपका प्रैक्टिस सेट। तो चार लेयर में अगर ये तैयारी हो जाएगी आपकी तो आपकी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी। और बाकी आपके सिक्स टू टेंथ आपकी जो बुक्स होती है साइंस की वो आपकी कंप्लीट करा दी जाएंगी, छः से आठ तक आपकी कंप्लीट हो ही चुकी है। ठीक है, तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं तरंग गति, वेव स्पीड और ध्वनि जो साउंड, ठीक है, इनसे संबंधित क्वेश्चंस हैं यहाँ पर। तो चलिए पहला क्वेश्चन है, दृश्य प्रकाश का तरंग दैर्ध्य कितना होता है। ठीक है, तो दृश्य प्रकाश मतलब विजिबल लाइट का तरंग दैर्ध्य कितना होता है, तो इसका होता है तीन सौ नब्बे से सात सौ पचास नैनोमीटर के मध्य। अब ये वन लाइनर क्वेश्चन है, इसलिए ये एक तरीके से आपका टेस्ट नहीं है, फिर भी अगर इसमें आपको अगर जैसे मान लो तीस क्वेश्चन है, अगर उसमें आपको बीस क्वेश्चन आ रहे हैं तो समझ लीजिए आपको काफ़ी अच्छी आपकी तैयारी है। अगर एग्जैक्ट आ रहा है तो समझ लीजिए आपकी बहुत अच्छी तैयारी है, ठीक है। क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे तो आपको तीन से चार क्वेश्चन का तो फ़ायदा आराम से मिलना ही मिलना है। इसलिए तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हों जिसमें मल्टीपल चॉइस नहीं है, लेकिन सीधे सीधे मतलब अब जैसे इसका तो मल्टीपल चॉइस आराम से बन सकता है सीधे सीधे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिर जब मल्टीपल चॉइस की बात आएगी तब उसके ऊपर करेंगे। दूसरा है बंद चूल्हे मतलब ओवन में किसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ओवन में किसका प्रयोग किया जाता है। अब बंद चूल्हा अगर बाई चांस इस टाइप से क्वेश्चन आए आप ना समझ पाए तो अपना जो इंग्लिश का पोर्शन हो, इंग्लिश के में भी तो छप के आएगा पेपर, तो उसमें आप लोग देख लीजिए ओवन लिखा होगा, ठीक है। ओवन में किसका प्रयोग किया जाता है, सूक्ष्म तरंगों का मतलब माइक्रोवेव का, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, राष्ट्रीय रात्रि दृष्टि उपकरण मतलब नाइट विजन डिवाइस में प्रयोग की जाने वाली तरंगें कौन सी होती हैं, तो उसमें होती है अवरक्त तरंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर है अवरक्त तरंगे। Next question, question number four, crystal की संरचना ज्ञात करने के लिए किन किरणों का प्रयोग किया जाता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका है एक्स किरणों का। क्रिस्टल की संरचना ज्ञात करने के लिए एक्स किरणों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, दीर्घ रेडियो तरंगे वायुमंडल की किस परत से परावर्तित होती है, ठीक है। मतलब यहाँ पे पूछा गया है क्षोभ मंडल, समताप मंडल, आयन मंडल, बहिर्मंडल, इनमें से किस मंडल में पाई जाती हैं दीर्घ रेडियो तरंगे, तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका आयन मंडल में। Next question, question number six, cobalt sixty सामान्यतः विकिरण चिकित्सा में क्यों प्रयुक्त होता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका गामा किरणों के उत्सर्जन के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, एक रडार द्वारा शत्रु के वायुयान की उपस्थिति का पता लगाने में कौन सी किरणों का प्रयोग किया जाता है, इसका जो आंसर है वो होगा रेडियो तरंगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, सुदूर संवेदी युक्त नियंत्रण में एक अंतर्निर्मित स्रोत होता है, कौन सा होता है, तो यही क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया। अब यहाँ पे सॉरी, यहाँ पर मैंने इसका जो हिंदी में लिखना था मुझे, मैंने वो नहीं लिखा है। सुदूर संवेदी युक्त नियंत्रण मतलब रिमोट कंट्रोल डिवाइस, ठीक है। यहाँ पे मैं वैसे मैं कोशिश करता हूँ कि लिख दूँ, लेकिन यहाँ पर भूल गया। तो यहाँ पे लिख क्या होगा, रिमोट कंट्रोल डिवाइस। तो रिमोट कंट्रोल डिवाइस में एक अंतर्निर्मित स्रोत होता है, किस चीज़ का स्रोत होता है, तो वो होता है अवरक्त किरणों का, ठीक है। अवरक्त किरणें होती हैं उसमें, ठीक है, रिमोट कंट्रोल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परावैंगनी विकिरण, एक्स किरणें, सूक्ष्म किरणें व गामा किरणों को तरंग दैर्ध्य के आरोही क्रम में रखें, ठीक है। मतलब ये इस तरीके से क्वेश्चन हो गया। तो इससे क्या है, बाई चांस अगर क्वेश्चन पूछ दिया जाए पैरा पराबैंगनी किरणें, एक्स किरणें और सूक्ष्म किरणों में से या और गामा किरणों में से सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य किसकी है, तब तो अगर ये इसका आंसर आपको पता होगा तो आप लोग बता सकते हैं, या सबसे कम किसकी है, ठीक है। तो नाइन्थ का जो आंसर होगा वो होगा आपका सबसे देखिए आरोही क्रम में मतलब आरोही क्रम में जैसे एक, दो, तीन और चार को रखना हो, आरोही क्रम का मतलब होता है एक, दो, तीन, चार, बढ़ते हुए क्रम में, ठीक है। एक सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, ऐसे करना है। तो सबसे कम जो तरंग दैर्ध्य होती है वो होती है गामा किरणों की, फिर उससे ज़्यादा होती है एक्स किरणों की, फिर उससे ज़्यादा पैराबैंगनी किरणों की, और लास्ट में सबसे ज़्यादा सूक्ष्म किरणों की तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होती है। नेक्स्ट, समीप आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ती जाती है, ऐसा किस कारण होता है? क्वेश्चन नंबर टेन का जो राइट आंसर है वो है डॉपलर प्रभाव के कारण, ठीक है, डॉपलर प्रभाव के कारण वो तीक्ष्णता बढ़ती जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, आंतों से संबंधित रोगों के निदान में कौन सी किरणों का प्रयोग किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका एक्स किरणों का, ठीक है, एक्स किरणों का, एक्स रेज का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मानव द्वारा श्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? ठीक, श्रव्य तरंगें मतलब सोनिक वेव्स, ठीक है, जो मानव द्वारा सुनी जा सकती हैं सोनिक वेव्स, तो इनकी जो होती है आवृत्ति कितनी होती है? बीस से बीस हजार हर्ट्ज तक, ठीक है, इससे मतलब बीस से बीस हजार हर्ट्ज तक की आवाज़ें होंगी तो ही हम लोग सुन सकते हैं, ठीक। इनसे बीस से नीचे होती है वो होती है अपश्रव्य तरंगे, और उससे ऊपर होती है वो पराश्रव्य तरंगे होती हैं। नेक्स्ट है, पराश्रव्य ध्वनि तरंगे किसके द्वारा सुनी जा सकती हैं? क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तो काफ़ी लोगों द्वारा सुनी जा सकती है, लेकिन यहाँ पे दो आंसर हैं, कुत्तों एवं डॉल्फिन द्वारा, डॉल्फिन मछली द्वारा, ठीक है, तो ये पराश्रव्य ध्वनि इनके द्वारा सुनी जा सकती है। नेक्स्ट है, टीवी रिमोट में किन तरंगों का प्रयोग किया जाता है? अभी मैंने पीछे एक क्वेश्चन था जिसमें था सुदूर संवेदी युक्त नियंत्रण, तब मैंने क्या बताया था, उसका राइट आंसर वही होगा, अवरक्त तरंगों का। ये एक तरीके से दो बार ये क्वेश्चन हो गया इस बार, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, चमगादड़ अंधेरी रात में उड़ सकते हैं और अपना शिकार भी कर सकते हैं, इसका क्या कारण है? ठीक है, तो ये भी वे पराध्वनि तरंगे उत्पन्न करते हैं और उन्हीं के द्वारा निर्देशित होते हैं, मतलब पराश्रव्य तरंगे उत्पन्न करते हैं, ठीक है, तो चमगादड़ भी पराश्रव्य तरंगे उत्पन्न करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ध्वनि का तारत्व मतलब पिच, ठीक, पिचिंग जो होती है किस पर निर्भर करता है? तो ये निर्भर करती है आवृत्ति पर, कितनी बार वो ध्वनि निकली है, ठीक है, आवृत्ति पर। नेक्स्ट, प्रतिध्वनि इको का कारण होता है, प्रतिध्वनि जो होती है उसका कारण क्या होता है? तो कारण होता है उसका ध्वनि तरंगों का परावर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति लगभग कितनी होती है? इसका आंसर तो मैंने पहले ही बता दिया था एक अन्य क्वेश्चन में, तो होती है बीस हजार हर्ट्ज से अधिक, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, इसमें कुछ इजी क्वेश्चन होंगे क्योंकि अब आपको पता ही है कि तरंग गति और ध्वनि से ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो सीधे सीधे पूछा जाता है ये किससे संबंधित है, तो आप उसका आंसर दे सकते हैं। ये ये यहाँ पर बेनिफिट है। लेकिन जो क्वेश्चन आपको आता हो उनको छोड़ के अगर जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा वो आप लोग नोट करते जाइए, ठीक है। किसे मापने हेतु डेसिबल इकाई का प्रयोग किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ध्वनि की तीव्रता मापने में, ठीक है, ध्वनि की तीव्रता मापने में। ध्वनि के स्रोत व परावर्तित सतह के मध्य न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए जिससे कि प्रतिध्वनि स्पष्ट रूप से सुनाई दे सके? तो इसका जो राइट आंसर है वो है 16.5 मीटर। अगर आपको अपनी प्रतिध्वनि सुननी है तो कम से कम आपके जो दूरी होनी चाहिए वो होनी चाहिए 16.5 metre. Next question, question number 21, वायु में ध्वनि का वेग कितना होता है? वायु में ध्वनि का वेग कितना होता है? तो वायु में ध्वनि का वेग यहाँ पे पूछा गया है, तो इसका जो राइट आंसर होगा जल्दी से आप लोग बताइए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है 343 मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। वायु में ध्वनि का ध्वनि का वेग जो होता है वो कितना होता है? 343 मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। और ये समुद्र तल पर 20 डिग्री सेल्सियस तापमान पर होता है, ठीक है, 343 मीटर प्रति second. Next question number 22, cinema घरों, बड़े सभागारों आदि में, ठीक है, ध्वनि स्रोत बंद होने के बाद कुछ देर तक ध्वनि सुनाई देती है। जैसे सिनेमाघरों में जब बंद हो जाता है, मतलब उसको बंद, प्रोजेक्टर को बंद कर दिया जाता है, उसके बाद भी आवाज़ें आती रहती हैं, ध्वनि आपस मतलब बाद में भी सुनाई देती रहती है, तो वो क्यों सुनाई देती रहती है, इसका कारण क्या है? तो इसका जो कारण है वो है अनुरणन, ठीक है, रिवर्बरेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, वह जैव पद्धति जिसमें पराश्रव्य ध्वनि का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? इसका जो राइट आंसर है वो है सोनोग्राफी, ठीक है, सोनोग्राफी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते हैं, इसका क्या कारण है? इसका जो राइट आंसर है वह चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, जल, लोहा व नाइट्रोजन में ध्वनि के वेगों का आरोही क्रम क्या होगा? ठीक है, यहाँ पर भी वही बात है कि वेग किसमें सर्वाधिक होता है, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है। आरोही क्रम, अगर आपको आरोही अवरोही क्रम पता होंगे तो भी आप आंसर लगा सकते हैं। तो इसमें देखिए आरोही क्रम सबसे, देखिए ध्वनि के वेग वेग जो है सबसे कम होता है नाइट्रोजन में, इन तीनों की की बात कर रहे हैं। फिर होता है उससे ज़्यादा होता है जल में, और सब इन तीनों में सबसे ज़्यादा होता है लोहा में, क्योंकि ध्वनि की जो चाल होती है वो ठोस माध्यम में सबसे ज़्यादा होती है, फिर द्रव्य माध्यम द्रव्य माध्यम में उससे थोड़ी कम होती है, और गैसीय माध्यम में सबसे कम होती है, ठीक है। तो सबसे गैसीय माध्यम में सबसे कम होती है, फिर उससे ज़्यादा होती है जल मतलब जलीय माध्यम में, और सबसे ज़्यादा होती है ठोसों में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, तापमान का ध्वनि के वेग पर क्या प्रभाव पड़ता है? ठीक है, तापमान का ध्वनि के वेग पर क्या प्रभाव पड़ता है?
ठीक, तो इसका जो राइट आंसर है तापमान के घटने से, तापमान के घटने से ध्वनि का वेग घटता है। Next question, question number 27, ध्वनि किस माध्यम से होकर नहीं गुजर सकती? ठीक, तो इसका जो राइट आंसर है वो निर्वात से। ठीक है, निर्वात से ध्वनि नहीं गुजर सकती। और लास्ट क्वेश्चन आज का है क्वेश्चन नंबर 28, स्टेथोस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ध्वनि के परावर्तन पर। ठीक है, तो इस तरीके से आपके 28 क्वेश्चन यहाँ पे हो गए। और ये उम्मीद है, मुझे ये भी लग रहा है कि आज के जो क्वेश्चन है वो थोड़े से इजी भी थे, क्योंकि लेकिन इस चैप्टर को, किसी भी चैप्टर को छोड़ा नहीं जा सकता। मैंने, मेरी कोशिश यही है कि अधिक से अधिक जितने भी आपके चैप्टर्स हैं उन सभी चैप्टर्स को करा दिया जाए, क्योंकि सरल और कठिन, ये ईजी और डिफिकल्ट, ये तो आपकी तैयारी के ऊपर है कि जिन लोगों की तैयारी अच्छी है उनके लिए ये बहुत ईजी होंगे, और जिनकी तैयारी नहीं है उनके लिए ये टफ होंगे, जिनकी मिडिल में होगी उनके लिए आधे सही है, मतलब वही सही तैयारी होगी। ठीक है, तो यही होता है। तो अगला जो हमारा चैप्टर है जो कल हम लोग डिस्कस करेंगे वो होगा उत्सर्जन तंत्र और दूसरा है तंत्रिका तंत्र। ठीक है, नर्वस सिस्टम। ठीक है, तो इसको हम लोग डिस्कस करेंगे कल की वीडियो में। और जैसा भी हो आप लोग आज की कमेंट, अगर कोई भी बाई चांस कोई क्वेश्चन आपके डाउट में है तो आप लोग कमेंट में बता दीजिए, और अगर वो डाउट होगा तो नेक्स्ट वीडियो के स्टार्टिंग में ही उसको डिस्कस कर लिया जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।